हेलो गाइज, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल में। और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे 84 क्विंटिलियन टोकन को बर्न किया जाएगा shinja में। सबसे पहले समझेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर मार्केट में एक बहुत बड़ा डिप देखने को मिला था। ये रीज़न था क्योंकि यहाँ पर किसी वेल ने अपना जो अमाउंट है उसे विड्रॉ कर लिया था। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को पूरा एंड तक देखें, अन्यथा आप पूरी वीडियो के थीम को आप समझ नहीं पाएंगे और सही जानकारी भी गेन नहीं कर पाएंगे। सो गाइज, हुआ एक्चुअली क्या कि इस ये जो ग्राफ आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर किसी कोई इन्वेस्टर था जिसने यहाँ से पैसे निकाल लिए और मार्केट फिर यहाँ पे डिप में चला गया, ठीक है। तो उसको लेकर के एक ऑफिशियल पोस्ट भी आया है। उससे पहले काफ़ी ज़्यादा मार्केट में रिमर्स भी उड़ने लगे थे कि ये shinja एक फेक टोकन है, एक रग रग पुल है, यहाँ से पैसे लेकर के निकल जाएगा, पब्लिक को बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने एक वीडियो बना करके रखा हुआ है, आप पिछला वीडियो भी देख सकते हैं। मैंने वहाँ पर कहा था कि कैसे shinja के जो फाउंडर हैं वो लोग किस तरीके से डे बाय डे हर दिन एक AMA कर रहे हैं यूट्यूब पर और अपने सारे क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं हर चीज़ को लेकर के। तो वहाँ पर भी इन सब बातों को लेकर के क्लैरिफाई किया गया बहुत सारी चीज़ों को। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पहला जो था वो था प्रीसेल वायलेटर। उन्होंने साफ-साफ बताया है कि एक जो प्राइवेट सेल इन्वेस्टर थे इनके, उन्होंने 728 इथेरियम वर्थ का shinja जो है वो यहाँ से सोल्ड कर दिया, बेच दिया उन्होंने। और बेचने के बाद क्या हुआ, वो निकल गए। बट shinja वालों ने एक अच्छा काम किया कि उनका जो वॉलेट था उससे ब्लैक लिस्टेड कर दिया गया है। अब आप बोलोगे कि प्राइवेट सेल इन्वेस्टर होता है उनका वॉलेट को ब्लैक लिस्ट करने का क्या अधिकार होता है। तो गाइज एक्चुअली में ये लोग जब किसी भी प्रोजेक्ट को लॉन्च करते हैं तो इन लोगों में से प्रीसेल जो इन्वेस्टर होते हैं उनको ये पहले टोकन खरीदने का मौका मिलता है। बट इनके साथ में कुछ कंडीशंस होते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने टोकन्स को आप बाहर निकाल पाओगे। आप एक बार में सारे टोकन्स को बाहर नहीं निकाल पाओगे। अगर एक बार में आप सारे टोकन्स को बाहर निकालते हैं तो इसमें काफ़ी ज़्यादा लॉस होता है प्रोजेक्ट को और मार्केट में बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ता है। तो वो सारे टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं और उसी पे आगे बढ़ती है इन सब सारी चीज़ों को। तो वहाँ पे अपने टर्म्स एंड कंडीशंस के हिसाब से ही एक्चुअली में जो प्राइवेट सेल इन्वेस्टर हैं उन्होंने वायलेट किया रूल को, जिसके वजह से उसे ब्लैक लिस्टेड किया जा चुका है। एक्चुअली में ये सारी चीज़ें टर्म्स एंड कंडीशंस में पहले से लिखी हुई होती है। तो अभी उनके जो बाकी के जो टोकन्स बच गए 84 क्विंटिलियन, उसे बर्न कर दिया जाएगा, जिससे काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पर ग्रोथ भी देखने को मिल सकता है ग्राफ में।
उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो उसके बाद इस एड्रेस को देखेंगे तो यहाँ पर मार्केट में एक अफवाह भी उड़ाया गया था कि इस वॉलेट एड्रेस पे लगातार जो ट्रांजैक्शंस हैं वो हो रहे हैं और कैश आउट किया जा रहा है। बट यहाँ पर क्लिफ ने क्लैरिफाई किया है कि ये जो एड्रेस है वो shinja का वॉलेट एड्रेस है, जहाँ पर इथेरियम में एक्चुअली में ज़्यादा फ्लैक्चुएशन होता है, जिसकी वजह से इथेरियम से उसे कन्वर्ट कर दिया गया यूएसडीटी में, ताकि मार्केट में जो अभी फ्लैक्चुएशन आया है, काफ़ी ज़्यादा नीचे गिरा है, उसे स्टेबल किया जा सके। इसके वजह से उसे यूएसडीटी में कन्वर्ट किया गया है। तो गाइज जैसा कि आप सभी को पता है कि यूएसडीटी एक स्टेबल कॉइन है, जिसके वजह से shibnobi ने ऐसा किया है, तो ये उन्होंने क्लियर कर दिया है और इस फंड को किसी भी तरीके से कैश आउट नहीं किया जाएगा। क्लिफ ने इसके बारे में साफ-साफ बताया है। नेक्स्ट अगर आप यहाँ पर बात करोगे तो क्लिफ ने जैसा कि साफ-साफ कहा है कि ये मार्केट का एक पार्ट होता है कि ऑल टाइम हाई जाना, देन आफ्टर डिप में जाना, सो इस तरीके से होता ही रहेगा। सो इसमें घबराने की कोई बात है नहीं। आगे बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो आने वाले हैं, जिसके बाद आपको डेफिनेटली, अ, shinja यानी कि shibnobi जो है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ करता हुआ नज़र, अ, पड़ेगा आपको 2022 में। 2022 काफ़ी अच्छा है shibnobi के लिए। आपको क्या लगता है दोस्तों कि किस रीज़न से ये सारी चीज़ें हो रही है? बट जो सारे रीजंस थे यहाँ पर shibnobi ने क्लैरिफाई कर दिया है, तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में काफ़ी ज़्यादा बूम आपको देखने को मिल सकता है। सो वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। यहाँ पर कुछ सेफ मून लिस्टिंग के बारे में भी बात की गई है और कुछ सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.